तो दोस्तों आज की इस Video में आपको exhaust fan 3 wire motor के कनेक्शन बताने वाला हूँ और इसमें ये भी बताऊंगा कि आपको ये जो कैपेसिटर लगा है उसकी वायर इन तीनों में से किस वायर पे कनेक्ट करना है। मोटर की वाइंडिंग से तीन वायर निकली है, एक रेड वायर, एक वाइट वायर और ये ब्लू वायर। इन तीनों वायरों को सबसे पहले हम चेक करेंगे कौन सी कॉमन की वायर है, कौन सी स्टार्टिंग की है और कौन सी रनिंग की है। तो उसे चेक करने के लिए हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना पड़ेगा। तो सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक होल्डर ले लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने वायर कनेक्ट कर रखा है। इसके लिए हमें एक और हंड्रेड वाट का बल्ब चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने सौ वाट का बल्ब ले लिया है। यहाँ पर एलईडी वर्क नहीं करेगा, एलईडी बल्ब वर्क नहीं करेगा, तो हमें सौ वाट के बल्ब से ही इसे टेस्ट करना है। तो देखिए सबसे पहले हम इस बल्ब को चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसे ऑन किया मैंने, तो देखिए ये जो बल्ब है हमारा जल रहा है। अब हमें इसे सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना है। तो सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए क्या करना होता है, देखिए यहाँ पर जो वायर कनेक्ट हो रखा है, रेड वायर और ब्लैक वायर है, इन दोनों में से आप किसी भी एक वायर को बीच में से कट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक मैंने जॉइंट लगा रखा था, यहाँ पर इसे बीच में से कट कर देता हूँ। तो देखिए मैंने एक रेड वायर को बीच में से कट कर दिया है। इस वायर को छील लेते हैं, एक साइड छील लिया और जो दूसरा इसका एंड था उसको भी मैंने छील लिया है। तो देखिए हमारा ये सीरीज टेस्ट लैम्प बन चुका है। तो देखिए यहाँ पर जो दो वायर है, जो मैंने अभी एक वायर को बीच में से ब्रेक किया था, आप चाहे तो यहाँ पर ब्लैक वायर वायर को भी यहाँ पर बीच में से ब्रेक कर सकते हैं। तो देखिए हमारा ये सीरीज टेस्ट लैम्प बन चुका है। बहुत लोगों को क्वेश्चन होता है कि सीरीज टेस्ट लैम्प कैसे बनाएं। तो देखिए यहाँ पर मैंने बना के दिखाया ताकि आप आसानी से किसी भी मोटर को चेक कर सकें। तो देखिए यहाँ पर जो तीन वायर है हमें इसे चेक करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमने सीरीज टेस्ट लैम्प बनाया था इसको चेक करके देखते हैं। तो इसकी सप्लाई मैं कनेक्ट कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसकी सप्लाई कनेक्ट कर दी है। अब इसको टेस्ट करके देखेंगे। तो देखिए हमारा जो बल्ब है वो ग्लो कर रहा है। तो हमें क्या करना है, इन तीनों वायर को एक एक करके चेक करना है। अब हमें सबसे पहले इस रेड वाले और वाइट वाले वायर पे लगाते हैं। देखिए जो बल्ब है हमारा तेज़ जल रहा है। अब इस वाइट वाले और ब्लू वाले पे लगाते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब है हमारा बहुत कम जल रहा है। अब हम इस रेड वाले वायर और ब्लू वाले वायर पे लगाते हैं। तो देखिए जो बल्ब है हमारा तेज़ जल रहा है। जब हमने इस वाइट और ब्लू वाले वायर पे लगाया था तो जो बल्ब था हमारा बहुत कम जल रहा था। इसका मतलब ये इन दोनों वायर के अलावा जो तीसरा वायर हमारा रेड वाला वायर बचा है वो कॉमन का वायर है, और इसमें जो वाइट वा-, वाइट और ब्लू वायर बचा है, एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का है। जिन दो वायरों पर सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब कम जलता है, उसके अलावा जो तीसरा वायर होता है वो हमारा कॉमन का वायर होता है। जो रेड वाला जो वायर है हमारा कॉमन का है। अब हमें कैपेसिटर की वायर को कनेक्ट करना है। तो देखिए एक वायर मैंने इस वाइट वाले वायर पे कनेक्ट कर दिया है और दूसरे वाले वायर को हम इस ब्लू वाले वायर पे कनेक्ट करेंगे। जो रेड वाला वायर है वो हमारा कॉमन का है और कॉमन की वायर पे कैपेसिटर की वायर कनेक्ट नहीं होती है। अब हमें Exhaust Fan की रोटेशन चेक करनी है।
तो देखिए एक वायर मैंने ब्लू पे लगाया, एक मैंने यहाँ पर कॉमन वायर पे लगाया। तो देखिए जो हमारा Exhaust fan है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन घड़ी की चलती दिशा में घूम रही है। जो यहाँ पर पंखड़ी लगी हुई है ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन की है। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले, घड़ी की उल्टी दिशा में चलेगी तभी हवा देगी, तो इसका मतलब ये रोटेशन उल्टी है। अब हम इस वाइट वाले वायर और इस कॉमन वायर पे लगाते हैं तो देखिए यहाँ पर हमारा जो फ़ैन है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है। एक बार दोबारा चेक कर लेते हैं, वाइट और कॉमन पे लगाया तो देखिए जो Exhaust fan है हमारा, इसकी जो डायरेक्शन है एंटी क्लॉकवाइज है। किसी किसी Exhaust fan की डायरेक्शन क्लॉकवाइज भी होती है, उसके कनेक्शन में बताऊंगा। सबसे पहले ये बताने वाला हूँ कि अगर आपकी Exhaust fan की जो डायरेक्शन है एंटी क्लॉकवाइज है तो उसके कनेक्शन कैसे करने हैं। मेन सप्लाई का एक वायर हमें इस रेड वाले कॉमन वाले वायर पे कनेक्ट करना है, दूसरा इस वाइट वाले वायर पे कनेक्ट करना है, तीसरा जो ये ब्लू वाला वायर है इस पर हमें कोई सप्लाई नहीं देनी है। तो देखिए यहाँ पर जो तीसरी वाली वायर है ब्लू वाली वायर पे टेप लगा दिया है क्योंकि हमें इसमें कोई सप्लाई नहीं देनी है। अगर इसमें सप्लाई देते हैं तो ये हमारा जो Exhaust fan है वो हमारी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलने लगेगी। तो हमें मेन सप्लाई देने के लिए यहाँ पर मैंने एक टू कोर की वायर ले ली है। अब हमें इस मेन सप्लाई के किसी भी एक वायर को इस कॉमन वाले वायर से कनेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस रेड वाले वायर को कॉमन वाले वायर से कनेक्ट कर दिया है और मेन सप्लाई का जो ब्लैक वाला वायर था इस वाइट वाले वायर से कनेक्ट कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर हमारा कनेक्शन हो चुका है। इसमें अच्छी तरह से हम टेप लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने इन दोनों वायरों पर अच्छी तरह से टेप लगा दिया है। अभी हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। ये जो ब्लू वाला वायर था इसमें हमें हमें सप्लाई नहीं देनी थी और ये जो रेड वाला वायर है और ये वाइट वाला वायर है, इन दोनों पे हमने मेन सप्लाई कनेक्ट की है। देखिए यहाँ पर अब हम इसे चला के चेक कर लेते हैं। अब इसकी मेन सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं। तो देखिए इसके लिए मैंने फिर एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया, अब इसे कनेक्ट कर दिया मैंने, इसे ऑन कर दिया। देखिए हमारा जो Exhaust fan है वो चलने लगा है। जो हमारा Exhaust fan है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चल रहा है। अगर आपके Exhaust fan की डायरेक्शन क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो उसकी रोटेशन को कैसे चेंज करेंगे उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो देखिए जैसे हमने अभी Exhaust fan का कनेक्शन किया था, मेन सप्लाई की जो दो वायर थी, एक वायर को हमने कॉमन वाले वायर पे कनेक्ट किया था और जो दूसरा ब्लैक वाला वायर था उसे हमने यहाँ पर जो वाइट वाला वायर है उस पर कनेक्ट किया था। हमें क्या करना है, इस वाले जो वाइट वाले वायर पे जो ब्लैक वायर कनेक्ट किया था इसे निकाल के हम ब्लू वाले वायर पे कनेक्ट कर देंगे तो हमारी जो फ़ैन की डायरेक्शन है वो क्लॉकवाइज हो जाएगी। अगर आपको कनेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना जिससे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।